हर दिन एक नया दिन है, कल जो आपने बिताया वो एक ऐसा दिन था जो आपके अतीत का प्रदर्शन कर रहा था मगर आज आप चुन सकते हैं कि आज का दिन आप किस तरह से जीना चाहते हैं किन विचारों से आप आज का दिन बनाना चाहते हैं और उसी सकारात्मक उर्जा को चुनने के बाद आप अपने जीवन में एक लंबा परिवर्दन ला सकते हैं एक सफल जीवन महान कामों से ही नहीं बनता हमें हर दिन अपनी महानता को चुनना होता है तभी हमारा जीवन सफल बनता है हमें हर दिन एक नई उम्मीद, एक नई उत्सुकता के साथ जग्रा होता है तब ही हम हर दिन को सबसे बहतर रूप से जी सकते हैं जब हर दिन खुपसूरत होगा, तो अंत में पूरा जीवन ही खुपसूरत निकलेगा तो सिर्फ आज पर ध्यान देते हैं, कल पर नहीं और बीते हुए कल पर भी नहीं आज के लिए शुरू करते हैं अपने ध्यान से एक आराम दायक स्थिती में बैठ चाएं, कमर सीधी रखें, आखों को बंद कर लें, भाओं को धीला छोड़ दें एक लंबी गहरी सास भरें और इसे रोक लें, इस सास को मुझ से छोड़ते हुए शरीर को और आराम दायक स्थिती में आने दीजिए एक और लंबी सांस भरें और इसे रोकें और सांस फिर से मुझ से छोड़ते हुए पेरों को हाथों को ढीला छोड़ते जाएं किसी भी तरह का तनाव शरीर में हो उसे पिघलने दें फिर से एक लंबी गहरी सांस भरें अब धीरे से छोड़ते हुए शरीर को और ढीला छोड़ते और हलका होने दे पूरे शरीर के अंदर इस उर्जा को महसूस करें सांस आपके शरीर के हर कोने में जा रही हो इस पर ध्यान दे और कहीं भी लगे कि सांस नहीं बह रही तो और लंबी सांस लेते हुए उस रुकावट को पिखलाते जाएं देखें कि शरीर कितना धीला और हलका हो रहा है अपने सर के उपर एक दिव्वे प्रकाश महसूस करें और देखें कि ये दिव्वे प्रकाश अब धीरे धीरे आपके मस्तिष्क से होते हुए चेहरे पे आ रहा है और धीरे धीरे अब ये सफेद दिव्वे प्रकाश आपके गले में जाते हुए आपके गले को और आराम दायक स्थिती में छोड़ रहा है और ये नीचे अब आपके कंधों में छाती में आ रहा है आपके रिदे चक्र को खोल रहा है जिससे किसी भी तरह के तनाव को, दुख को, दर्द को जो आप समेटे हुए हैं आपके शरीर से बाहर जाता जाए धीरे धीरे ये आपके पेट के उपर के हिस्से में आ रहा है आपके मणिपुर चक्र को साफ करते हुए ये नाभी से नीचे की तरफ जा रहा है आपके स्वाधिश्ठान और आखिर में आपके मूलाधार चक्र रीड के बिलकुल निचले हिस्से पर ये पूरा प्रकाश आपके सारे चक्रों को उज्जलित कर चुका है जिससे की हर चक्र सही संतुलन से काम करे और आपको एक खुबसूरत जिन्दगी जीने के लिए सारी सहायता दे देखिए ये प्रकाश अब आपके पैरों में फैल रहा है और जमीन की तरफ जाते हुए ये आपके पूरे शरीर को एक सफेद उर्जा में समेट रहा है ये उर्जा आपका आभा मंडल है जो आपके आत्मा की शक्ती को दिखाता है देखिए कितनी दूर तक ये आभा मंडल पैला हुआ है हम हर दिन अपने आभा मंडल को तै करते हैं कि ये कितना बड़ा हो और कितना कम हमारी शक्ती हर पल में है हर पल अगर हम सकारात्मक विचार चुनेंगे तो हमारे जीवन में सकारात्मकता की उर्जा बढ़ती जाएगी आज हमें प्रण करना है कि हम अपने जिन्दगी में इस दिन में कम से कम 51 पतिशत सकारात्मक विचार चुनेंगे जब ये विचार जादा मात्रा में होंगे तो खुद बखुद हमारा जीवन भी सकारात्मकता से परिपून होता जाएगा पूरे दिन के खत्म होने पर आपके चेहरे पर क्या खुशी होगी उसको देखिए देखिए कि किस तरहा सकारात्मकता को चुनके आप अपने जीवन को एक एक दिन करके सभलता और खुशाली की तरफ लेते जा रहे हैं ये देखिए देखिए कि कितना अच्छा आपको लग रहा है जब आपने अपने विचारों को नियंतरण में ले लिया और आज किये गए सारे काम को भी आपको कल तक ले जाने की जरुरत नहीं है हर दिन हमारे पास चुनने की शक्ती है याद रखे इस बात को आज ऐसे क्या अच्छे काम हैं जिसे आप अपने भविश्य में ले जाना चाहते हैं उनको आप अपने साथ समेटते हुए आगे ले जाएं एक लंबी गहरी सांस भरे और शरीर में देखिए कि हर वक्त आपका शरीर किस तरह से उत्सुक है एक नए विचारधारा एक नए काम करने के लिए हर दिन एक नया विचार और एक नया काम जरूर अपने जीवन में शामिल करें एक लंबी गहरी सांस भरते हुए शहरे पर एक मुस्कान लाईए अपने आपको शाबाशी दीजिए किस तरह आपने आपके हाथ में जो आज का समय है उसका सद उप्योग किया है दिन के हर पल, हर घंटे, हर क्षण को सही तरीके से इस्तिमाल करके ही एक खुबसूरत भविश्य का निर्मान हो सकता है आज से आपको इसका पूरा ग्यान है और आप हर वक्त इस ग्यान का इस्तिमाल कर रहे हैं याद रहे, 51 प्रतिशत सकारात्मक विचारों से आपने आज को भरना है एक लंबी गहरी सांस भरते हुए देखिए कि आपका आभा मंडल पूरे कमरे में उज्वलित हो रहा है पूरे कमरे को रोशन कर रहा है और धीरे धीरे आप में वो आत्मविश्वास भी जागरुख हो रहा है जो आपको इसे पूर्ण करने के लिए सारा साथ देगा रगड़के अपने आँखों पे रखें और धीरे से आँखे खोलें स्वागत है स्वागत है स्वागत है आपका एक जागरुख जिन्दगी में आपका स्वागत है